Hello friends, welcome to desktop publishing tips. और दोस्तों, अपने इस चैनल पर हम आजकल बात कर रहे हैं एडोब InDesign के बारे में। और जो मेरी पिछली वीडियो थी मैंने उसमें आपको बताया था कि एडोब InDesign के अंदर हम टेबल्स स्टाइल्स किस प्रकार से बना सकते हैं और टेबल्स के राउंड कॉर्नर्स हुए, कस्टम स्टाइल्स हुई या कस्टम सेल्स वगैरह भी हैं, हम किस प्रकार से बना सकते हैं। और अब हम बात करेंगे आज की वीडियो में कि जो एडोब InDesign के अंदर Object Styles क्या होती हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछले पिछली वीडियो में कहा था कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसके बारे में विस्तार से बताऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं Object Styles के बारे में InDesign के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले तो ऑब्जेक्ट होता क्या है InDesign में। तो InDesign में दोस्तों कोई भी एलिमेंट है, चाहे वो सर्कल है, रेक्टेंगल है, लाइन है, Text Frame है, इमेज है, वो सब एक ऑब्जेक्ट कहलाते हैं कि आपने जिसमें हम उसे कस्टमाइज कर सकते हैं इसकी। और उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, आउटलाइन प्रॉपर्टीज़, फिल प्रॉपर्टीज़, या सर्कल राउंड है, या फिर शैडो है, और या फिर कोई और भी इफेक्ट हमने डाला हुआ है, ट्रांसपेरेंसी टाइप का इफेक्ट है। तो जितने भी इफेक्ट्स हैं वो सब के सब हम एक स्टाइल में सेव कर सकते हैं और सिर्फ ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करेंगे और स्टाइल पर क्लिक करेंगे या डॉक्यूमेंट में पूरे किसी भी पूरे डॉक्यूमेंट के थ्रू भी हम एक कमांड के द्वारा उन Object Styles को चेंज कर सकते हैं। इसका बेनिफिट भी ये होता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मान लीजिए कि मेरे पास क्या है कि हम इसको बनाते कैसे हैं। तो तरीका दोस्तों वही है कि आपने जो पहले बनाया है कि आपने कोई भी एलिमेंट जो है आप उसको एक सेट कर लीजिए। जैसे कि मान लीजिए मैंने ये एक, एक बनाया है स्क्वायर, और इस स्क्वायर को मैं चाहता हूँ कलर है वाइट, आउटलाइन ब्लू, ठीक है, कॉर्नर्स कॉर्नर्स यहाँ कॉर्नर्स हैं राउंड एट पी टी का। ठीक है दोस्तों, ये हो गया एक स्टाइल बनी। और इसके बाद क्या है, मैं इसमें शेडो भी ऐड करता हूँ। तो अभी तक शायद मैंने आपको शेडो के बारे में नहीं बताया है, बट चलिए थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ कि आप जो एफएक्स है, एफएक्स पे क्लिक करेंगे तो आपके जितने भी इफेक्ट्स होते हैं, यहाँ पे आपको जो टूल टूल बार है, आपका प्रॉपर्टीज़ बार है, आपने किसी भी एलिमेंट को सेलेक्ट किया है तो ये हाईलाइट हो जाता है। वैसे वैसे भी हाईलाइट ही रहता है, बट फिर वो प्रॉपर्टी डिफॉल्ट में चेंज हो जाती है। तो हम इस पर सेलेक्ट करते हैं और इसके बाद हम यहाँ पे आते हैं ड्रॉप शेडो पे, और ड्रॉप शेडो पे आकर के मैंने इसमें एक हल्का सा फिफ्टी परसेंट का और दो पीटी का एक ड्रॉप शेडो ऐड कर दिया। ठीक है, और जो साइज है मैंने इसका भी वो भी दो पीटी कर दिया, अब से ज़्यादा है ट्वेंटी फाइव कर देते हैं, हल्का सा रहेगा। ठीक है, मैंने ये अप्लाई कर दिया। अब हम इसको मान लीजिए मैंने एक जगह, दो जगह, तीन जगह, ठीक है, और एक जगह और भी है, ये हो गया मेरे पास कितने हो गए, सात हो गए, और हमने सात जगह अप्लाई कर लिया। अब सिर्फ सात जगह है तो कोई दिक्कत नहीं है, मुझे चाहता हूँ कि मेरे जिसका आउटलाइन है वो पिंक हो जाए, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर चूंकि एक ही बार इकट्ठे हैं तो हमने पकड़ा और इसको आउटलाइन पिंक कर दिया। अब मान लीजिए यही जो एलिमेंट है ये सात की जगह सत्तर होते या सात सौ होते और अलग अलग पेजेस पे होते, तो क्या करते हैं हम इसको? तो क्या हम इसको हर पेज पे जाएंगे, सेलेक्ट करेंगे, पिंक, पिंक को श्यान बदलेंगे या इसको जो भी कलर हम चाहते हैं श्यान, इस तरीके से करेंगे? नहीं, InDesign के अंदर इसका बहुत ही अच्छा तरीका होता है। और वो तरीका क्या है कि आपने जब एक स्टाइल आपने स्टार्टिंग में बना लिया है तो आपने क्या किया, उस पर क्लिक किया और विंडो में गए और यहाँ पे आप आते हैं स्टाइल्स के अंदर, तो ये आपकी स्टाइल्स है और इसमें आप देखेंगे कंट्रोल प्लस एफ सेवन इसकी शॉर्टकट की है और Object Style नाम से एक मेन्यू होता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने, जैसे कि अभी तक आपने Paragraph Styles में देखा होगा और जो टेबल स्टाइल थी उसमें देखा होगा, तो यहाँ पर एक जो है कि आ, पैनल खुल गया है और इसके बाद इस पैनल के अंदर आते ही आपने यहाँ पर देखिए एक नन है, बेसिक है और बेसिक Text Frame है। तो आपने क्या करना है, एक नया बनाना है और मैंने इस पर दिया क्या चेक बॉक्स स्टाइल कर दीजिए, कुछ भी चेक बॉक्स है, चेक बॉक्स, ठीक है। मैंने क्लिक किया और ओके कर दिया। प्रॉपर्टीज से मैंने कुछ चेंज नहीं किया क्योंकि जो प्रॉपर्टीज़ हैं शैडो प्रॉपर्टीज़ हैं, बाकी प्रॉपर्टी जितनी भी थी मैं पहले ही डिफाइन कर चुका हूँ एक बार, ठीक है दोस्तों। अब मान लीजिए कि ये मेरा चेक बॉक्स बना हुआ है और सिर्फ वो एक पे अप्लाई है और किसी पे अप्लाइड भी नहीं है, ठीक है। मैंने सबको पकड़ा एक बार में, चेक बॉक्स सारे ब्लू हो गए, ठीक है। ये चूंकि आप देख रहे हैं यहाँ पे भी कोई स्टाइल अप्लाई नहीं है, मैंने क्या किया, चेक बॉक्स, ये देखिए कॉर्नर राउंड शेडो, ये सिर्फ साइज है क्योंकि साइज हमारा इररिस्पेक्टिव होता है कि हमने डॉक्यूमेंट में कोई छोटा हो सकता है कोई बड़ा हो सकता है, तो साइज अल्टर नहीं करेगा। सिर्फ ये जो प्रॉपर्टीज हमने यहाँ अप्लाई की हुई है वहाँ पर इनको वो Modify कर देगा। अब चूंकि मान लीजिए कि मुझे इसका जो कलर है, आउटलाइन कलर है, वो करना है पिंक, तो अब आपने कुछ नहीं करना, आप चाहे सिलेक्टेड हो नहीं हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आपने सिर्फ इस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करते ही जो प्रॉपर्टीज आपने यहाँ पे सेव किया था नया बना करके, वो प्रॉपर्टीज खुल जाएगी और आप इसमें देखें कि बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो हम सारों का तो लगभग इस्तेमाल नहीं करते हैं। बेसिकली हम इस्तेमाल ज़्यादातर करते हैं फिल का, स्ट्रोक्स का और स्ट्रोक्स एंड कॉर्नर ऑप्शंस का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, and size and position options, ये सब चीज़ें हम मैनुअली सेट करते हैं। तो आप करना चाहते हैं तो आप इसको खुद से आर एन डी करके आप इसको टेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि इतना अगर बताएंगे तो वीडियो बहुत लेंदी हो जाती है और लोग कंप्लेन भी करने लगते हैं कि वीडियो बहुत लेंदी हो रही है। तो मैं जो बेसिक्स कमांड है मैं आपको वो बता देता हूँ कि फिल कलर जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, प्रीव्यू ऑन कर लीजिए, आप जो कलर चाहते हैं येलो, एक कमांड में आप यहाँ पे आप इसका विजुअल भी देख पाएंगे कि विजुअल में क्या इफेक्ट आ रहा है, आप यहाँ देख भी पाएंगे। ट्रांसपेरेंसी कम करनी चाहते हैं, ट्रांसपेरेंसी टिंट कम कर दीजिए 20%, तो सारा एक कमांड से आप इसको बदल सकते हैं। आउटलाइन कलर आप पिंक चाहते हैं, पिंक कर दीजिए, और सॉरी फिल पे लिखा हुआ है, कोई बात नहीं, इसको हम क्लिक करते हैं, ये आ गया आपका आउट स्ट्रोक। और यदि आप यहाँ से क्लिक नहीं करके नहीं कर पा रहे हैं तो आप जो कमांड यहाँ दी हुई है स्ट्रोक, आप यहाँ क्लिक करेंगे तो भी ये चीज़ें बदल जाती हैं। आपने पिंक करना है, पिंक कर लीजिए, वाइट करना है, वाइट कर दीजिए। तो आप सिर्फ एक कमांड में चाहें तो आप इसको कितने भी स्टाइल्स में आप इनको बदल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब यही मैं आपसे कहने वाला था कि यदि आपने टेबल के अंदर कस्टमाइज, आपने जैसे मैंने बताया था पिछले वीडियो में कि Object Style का इस्तेमाल करके आप इनको किस प्रकार से Modify कर सकते हैं, तो आपने सिर्फ एक बनाया है और चेक बॉक्स पे क्लिक कर दिया तो ये जो आपकी स्टाइल आपने वहाँ बनाया हुआ है वो स्टाइल यहाँ पर अप्लाई हो जाती है। तो हम यहाँ कंट्रोल जेड करते हैं, क्योंकि मेरा एक था तो मैंने इस पर एक पर क्लिक किया, यहाँ बनाता हूँ नया, तो क्या लिखता हूँ मैं इसको Object Style, तो मैंने नाम दिया इसको टेबल हेडर बॉक्स। ठीक है, तो आप दोस्तों नाम कोई आपको जो है मैंने जो नाम दिया आप वही नाम देंगे, आपका जो मन करे आप वो नाम दे सकते हैं। क्लिक किया मैंने, इस पर क्लिक किया टेबल हेडर बॉक्स, इस पर क्लिक किया टेबल हेडर बॉक्स। अब इन तीनों पर ये टेबल हेडर बॉक्स अप्लाइड है और ऐसे ही बना देते हैं कि एक बनाता हूँ नया, तो इसको बना देता हूँ टेबल सेल बॉक्स। ठीक है दोस्तों, अब हमारे पास टेबल के लिए भी दो स्टाइल हो गई है। हम यहाँ पे क्लिक करते हैं table cell box, table cell box, और चाहे तो आप पिकर टूल एक पर आपने अप्लाई कर दिया है तो आप इसे क्लिक कीजिए, अप्लाई कर दीजिए सब पे ही। तो होगा क्या कि जो स्टाइल आपने बनाया है वो सब पे अप्लाइड हो जाएगी। ये देखिए टेबल सेल बॉक्स मैंने आप मैंने नहीं किया बट पिकर टूल से किया, वो ज़्यादा ईजी हो जाता है आपके काम करते करते। अब क्या है, मैं चाहता हूँ कि ये जो कलर है ये वाइट ना हो, हल्का सा ग्रेइश हो। तो अब एक कमांड जब आपने जब बहुत सारे टेबल बन गई, हमारे बहुत सारे टेबल डॉक्यूमेंट के अंदर है, तो हम सब पे क्लिक नहीं करते, हम सिर्फ एक पे क्लिक करते हैं, टेबल सेल बॉक्स, फिल पे गए और फिल पे हम चाहते हैं कि ब्लैक किया हमने, इसको पूरा ब्लैक हुआ, दस परसेंट टिंट मार दिया और ये हमारा हो गया किसमें, ग्रे स्ट्रोक। जो कि अब कमांड अप्लाई करने के लिए मैंने कहीं और क्लिक करना होगा तो ये ग्रे हो गया। येलो करना चाहते हैं, येलो कर दीजिए। तो आप इस तरीके से टेबल सेल्स के अंदर भी Object Style का प्रयोग करके जो आपने टेबल कस्टमाइज कर रखी है या स्पेशल टेबल बनाई हुई है या आपके वर्ड ग्रिड वगैरह हैं, जो कई बार वर्ड ग्रिड हम टेबल में नहीं रखते, हम इनको एज ए बॉक्स रखते हैं, स्क्वायर बॉक्स बना करके, तो हम उसमें इस चीज़ को अप्लाई करते हैं, इफेक्ट डालते हैं, तो आप इसको उस तरीके से भी Modify कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये था हमारा Object Style कि हम Object Style में किस प्रकार से इनको इस्तेमाल करते हैं। और इसी में ही मैंने आपको जो शेडो वगैरह भी है, तो मैं अपनी जो अगली वीडियो है मैं आपको ट्रांसपेरेंसी है, ड्रॉप शेडो है, इनर शेडो है, मैं इसके बारे में बताने बता देता हूँ कि आप इसको भी किस प्रकार से इस्तेमाल करते हैं। बाकी चीज़ें बहुत कुछ चीज़ें तो ज़्यादा नहीं है इसमें, वो मतलब बेसिकली हम जो ट्रांसपेरेंसी है, ड्रॉप शेडो है और, और बस वही दो दो चीज़ ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो मैं आपको ये अगली वीडियो जो आएगी मैं आपको उसमें बता दूंगा कि ट्रांसपेरेंसी आप किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं, उसे कैसे यूज कर सकते हैं, क्योंकि उसमें भी थोड़ी सी स्किल की ज़रूरत पड़ती है, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में with special effects in InDesign. ठीक है, धन्यवाद दोस्तों।